Jammu Kashmir के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने ganderbal attack में मारे गए जम्मू के शशि अब्रोल के परिजनों से मुलाकात की, ढाढ़स बंधाया और वहीं से आतंकियों को सीधा मैसेज दे दिया। सुरक्षा बलों को खुली छूट दी है, आतंकियों का जल्द सफाया करने का आदेश सुना दिया है। हमले पर भड़के फारूक अब्दुल्ला ने भी पाकिस्तान को सीधी सीधी चेतावनी दे दी। टारगेट अटैक पर दिल्ली से लेकर कश्मीर तक सरकार एक्टिव है। दिल्ली और श्रीनगर में हाई लेवल मीटिंग हो चुकी है। खुफिया एजेंसी अलर्ट मोड पर है। गांदरबल में जो अटैक पाकिस्तान ने करवाया है उसका करारा जवाब मिलेगा, ये पक्का है।
ये आतंकवाद को कश्मीर का जवाब है। आतंकियों ने डॉक्टर शहनवाज की जान ली तो पूरा बडगाम सड़क पर उतर आया। हजारों लोगों का हुजूम जनाजे में मौजूद है। आतंकी हमले में जम्मू के शशि अब्रोल की हत्या हुई है। शशि की पत्नी और बच्चों का दर्द सुनकर पूरा देश सन्न है, गुस्से में है।
मेरा बच्चा चाची बात ना चाची बात है मम्मा रो रही थोड़ी है, अच्छे दर्द हो रही ना सिर में, ऐसे बैठी है ना।
जम्मू कश्मीर में गुस्साए लोग सड़कों पर उतर आए। आतंकियों और आतंक के आका पाकिस्तान का पुतला फूका। जम्मू कश्मीर की अब्दुल्ला सरकार ने भी पाकिस्तान को अल्टीमेटम दे दिया है।
अब बताइए मुझे, इन दरिंदों को मिलेगा क्या? क्या वो समझते हैं इससे यहाँ पाकिस्तान बनेगा? आज कई सालों से हम ये देख रहे हैं कि वो आ रहे हैं वहाँ से और हम कोशिश कर रहे हैं कि ये मामला ख़त्म हो और हम लोग आगे बढ़ें, हम लोग मुश्किलों से निकल सकें। मैं पाकिस्तान के हुक्मरानों से ये कहना चाहता हूँ, अगर वो सचमुच हिंदुस्तान से दोस्ती चाहते हैं तो फिर ये बंद कीजिए।
कश्मीर पाकिस्तान नहीं बनेगा, नहीं बनेगा, नहीं बनेगा।
जम्मू कश्मीर में आतंकियों ने सात लोगों की जान ले ली है। गांदरबल के गगनगीर में सेंट्रल गवर्नमेंट के जेड मोड टनल प्रोजेक्ट को आतंकियों ने निशाना बनाया। आतंकियों ने पहले साइट की पूरी रेकी की, गैर कश्मीरियों का टारगेट सेट किया, फिर अटैक का टाइम फिक्स किया। रात में जब मजदूर टनल साइट पर खाना खा रहे थे, आतंकियों ने इसी समय हमला कर दिया। मजदूरों को घेर कर अंधाधुंध फायरिंग की। terrorist attack में छह गैर कश्मीरी मजदूरों की मौत हो गई, जबकि एक लोकल कश्मीरी डॉक्टर शहनवाज डार की भी जान चली गई। हमले में प्रोजेक्ट के डिप्टी मैनेजर शशि अब्रोल मारे गए। शशि जम्मू के रहने वाले थे, जबकि दूसरे जान गंवाने वाले लोगों में पंजाब के गुरमीत सिंह, एम पी के सीधी के रहने वाले अनिल शुक्ला और बिहार के तीन मजदूर शामिल हैं, जिसमें वैशाली बिहार के फहीम नासिर, मधेपुरा के मोहम्मद हनीफ और कलीम शामिल हैं। पहले आतंकी ज्यादातर गैर मुस्लिमों को ही टारगेट करते थे। इस बार टारगेट किलिंग में गैर कश्मीरी मुस्लिमों को भी निशाना बनाया गया है। हमले में कई लोग घायल हुए हैं। घायलों में इंदर यादव बिहार के रहने वाले हैं, वहीं दूसरे मदन लाल और जगतार सिंह जम्मू के ही कठुआ के नागरिक हैं, जबकि मुश्ताक अहमद लोन जम्मू कश्मीर के कंगल, इशफाक अहमद भट्ट गांदरबल के रहने वाले हैं।
मेरे सामने आप जो वो टावर देख रहे हैं और वो येलो कलर की छत देख रहे हैं, यहाँ से जडमोर टनल जो है वो शुरू हो जाती है और ये बाग्स है, ये क्वार्टर्स है जहाँ पर ये मिलिटेंट हमला जो है अंजाम दिया गया है। हालांकि इस हमले के बाद जम्मू कश्मीर पुलिस, आर्मी और सी आर पी एफ ने एक बड़ा ऑपरेशन जो है वो लॉन्च किया है। मिलिटेंटों की तलाश जो है वो बड़े पैमाने पर शुरू की गई है। ये माना जा रहा है कि ये मिलिटेंट हमला जो है पूरी प्लानिंग के साथ अंजाम दिया गया है।
आतंकी हमला सीधे अब्दुल्ला सरकार को चैलेंज है, क्योंकि आतंकियों ने सीधे सी एम omar abdullah की विधानसभा में हमला किया है। गांदरबल omar abdullah की विधानसभा है, यहां से उमर चुनाव जीते हैं।
जितना इसके खिलाफ बोला जाए कम है। बेगुनाहों के खिलाफ इस तरह तशद्दुद का इस्तेमाल ये कहाँ से जायज़ है और इससे हासिल क्या होगा। पिछले पैंतीस साल से तो हम ये देखते आए हैं, लेकिन जम्मू कश्मीर में कुछ नहीं बदला। जो जम्मू कश्मीर के लिए मिलेगा वो पुरअमन एक माहौल में मिलेगा। और जाहिर सी बात है, इस हमले के पीछे वजह यह है कि वो दिखाना चाहते हैं कि जम्मू कश्मीर में हालात अभी पूरी तरह से साजगार नहीं हैं।
धारा तीन सौ सत्तर हटने के बाद ये सबसे बड़ा आतंकी हमला है। इसका जवाब भी सबसे बड़ा होगा।
जवाब ऐसा होगा जिसके बाद आतंकी दूसरा हमला करने से पहले सौ बार जरूर सोचेंगे। दिल्ली से कश्मीर तक पूरे सिस्टम के टारगेट पर अब गांदरबल के कातिल हैं। एल जी मनोज सिन्हा ने हमले में मारे गए शशि अब्रोल की फैमिली से मुलाकात की, ढांढस बधाया और साफ किया बेगुनाहों की मौत का बदला जरूर लिया जाएगा।
बाहर के लोग और कुछ स्थानीय जो उस जेडमोर टनल पर काम कर रहे थे, उनकी दुर्भाग्यपूर्ण मौत हुई है। कल मौका वारदात पर डी जी पी और जम्मू कश्मीर पुलिस के सीनियर अफसरान गए थे। मैं खुद भी आज स्किम्स में घायल लोगों को देख के आया हूं और अभी एक मृतक परिवार से व्यक्तिगत रूप से मिला हूं। सुरक्षा बलों को पूरी आज़ादी दी गई और मैं उम्मीद करता हूं कि जल्द ही जिन लोगों ने इस दुर्भाग्यपूर्ण घटना को अंजाम दिया है, केवल उसकी निंदा नहीं बल्कि उनको उनके मुकाम तक पहुंचाया जाए, ये जरूर जम्मू कश्मीर पुलिस करेगी।